पार्टी हो या कोई फ़ंक्शन, पालक पनीर न बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब Dhaba style palak paneer. तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि प्लीज़ अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि आपके कमेंट्स पढ़ के जो खुशी मिलती है और काम करने में भी बहुत मज़ा आता है वो मैं बता नहीं सकती। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और बनाते हैं Dhaba style palak paneer. तो मैंने यहाँ लिया है पालक, जिसे मैंने पहले से ही धो के रखा था, थोड़ा सा पनीर, एक प्याज काट लिया है मैंने, अदरक लहसुन और हरी मिर्ची को भी चॉप्ड काट कर रखा है। अब चलते हैं पालक को उबालने के प्रोसेस में। तो सबसे पहले एक बर्तन में पानी लेंगे, उसे उबलने रख देंगे, उसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच चीनी। ये इसे डालने से हमारे पालक का जो कलर है ग्रीन कलर, वो बिल्कुल डिसकलर नहीं होगा और वो हरा ही बना रहेगा। तो पानी में उबाल आने के बाद डालेंगे पालक और इसे सिर्फ दो मिनट के लिए उबालेंगे, जिससे ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और इसे तुरंत निकाल कर ठंडे पानी में डाल देंगे। फिर इसे निकाल कर मिक्सी के जार में पीस लेंगे। अब लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे एक चम्मच Butter और दो चम्मच ऑयल। फिर उसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और दो तीन लाल मिर्ची। जीरा हल्का ब्राउन होने के बाद डालेंगे कटी हुई अदरक और हरी मिर्ची। इसे हल्का गोल्डन ब्राउन करेंगे। फिर डालेंगे प्याज और इसे भी अच्छे से भून कर डालेंगे टमाटर। अब इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले जैसे नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। इसे अच्छे से भून कर डालेंगे Kasuri methi और Garam masala. अब हम दूसरे पैन में पनीर को भी हल्का फ्राई करेंगे। मैं यहाँ दो चम्मच घी डाल रही हूँ, आप चाहे तो Butter का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब पनीर को हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। अगर आपका पनीर ज़्यादा फ्राई हो जाता है तो उसे तुरंत पानी में डाल दें, जिससे वो सॉफ्ट ही रहेंगे। तो देखिए हमारे पनीर फ्राई हो गए हैं, हमारा मसाला भी भुनकर तैयार है। अब इसमें डालेंगे पालक का पेस्ट और थोड़ा सा पानी मिलाकर भी डाल देंगे। इसे दो मिनट तक पकाएंगे और इसमें फ्राई किया हुआ पनीर डाल देंगे। इसे अच्छे से मिला दें और ये लीजिए हमारी ढाबे स्टाइल पालक पनीर बनकर तैयार है। आप सब एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाएं और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ अगली वीडियो में। Thank you.